जोदपूर SDM प्रियंका विश्णोई का निधन हो गया है बड़ी खबर ये कि सुबा एम्स में पोस्बातम के लिए शब को लाए गया था परिजन और विश्णोई समाज अब धन्ने पर बैठ गया है शब उठाने से समाज के लोगों ने इंकार कर दिया दोश्यों को सजा की मांग की जा रही है वसुन्द्रा अस्पतार पर दरसल लाफरवाही का आरोग परिजन लगा रहे है विश्णोई समाज लगा रहा है बड़ी खबर आपको बता रहे है जोदपूर से जोदपूर SDM प समाटम के लिए शब को लाया गया था परिजन व विश्णोई समाज अब धन्ने पर बैठ किया है साफ तोर पर यह कहना है कि हम शब नहीं उठाएंगे तब तक नहीं उठाएंगे जब तक हमें न्याय नहीं मिल जाता समाज की लोग इंकार कर रहे हैं मांग कर रहे हैं कि दोश्यों को सजा मिले दरसल यहां पर विश्णोई समाज और साथी SDM के परिवार का आरोप वसंद्रा अस्पताल पर लगा है लापरवाही का आरोप लगा है चंद शेकर अमारे समवादता इस खबर पर जानकारी के साथ जुड़ गए हैं चंद शेकर इस वक्त क्या देखें यह पुरा मामला जो है आर एस प्रिंका विश्णोई की जो मौत ही उससे जुड़ावा मामला है करीब 15 दिन पहले प्वसंद्रा अस्पताल में उनका ओपरेशन किया गया था उनके बच्चे दानी में कोई गाठ की जिसका ओपरेशन करने के बाद वो होस में नही हो साया तो उन्हें तुरंट यहां से रेफर्ड करके हमजावाद दे जाए रहया लास के दोधरान कल रात उनों नहीं जो है अंतिम सांसे लिए इसके बाद गुष्णोई समाज में इस मामले को लेकर आक्रोश है और गुष्णोई समाज आज एंस के बाहर मुर्शी के बा कर डाली है इसके अलावा जिस तरह से उनका आरोप है कि वसंद्रा अस्पताल में जो एनस्थिस्या दिया जायता उसमें लापरवय बढ़ ली गई जिसके चलते हैं प्रेंग का विश्णवी जो है वापस में नहीं आपाई और इस आरोप के साथ जो है वो लगातार धना प् समद्रा आज इस कमेटी द्वारा जो है इसकी रिपोर्ट पिश की जाएगी इसके बाद आगी की कारवई जो है जिला प्रस्वास द्वारा उठाई जाए जाए जाच भी हो रही है परिजन फिर और क्या चाहते है उनको क्या समझाने भुजाने के लिए वहाँ पर जाच चल रही है जब जाच चल रही है तो फिर दर्ज करने में क्या हर्ज है उनकी तरफ से लगातार मांग की जा रही है और चूंकि यहां अस्पदाल से जोद्पूर से रहर करने के बाद आम्दावाद में भी जाए जिला कलेक्टिर को एक लिके शिकाए दी इसमें जाच रिपोर्ट में क्या कुछ सामने आता है इस सब के बीच में आपर पहिचन कहा रहे है कि सबसे पहले लापरवा डॉक्टर के खिलाफ एफ आई यार दर्ज होनी चाहिए और इसी मांग को लेकर धरने पर बैठ कहे हैं परिज़र श्रिंगंगा नगर के सूरतगर से बड़ी खबर आरिया जापर अतिक्रमण पर पीला पंजा चला है इंद्रा सरकल से अतिक्रमण के खिलाफ कारवाई शुरू हुई सिती थाना तक अतिक्रमण को हटाया जाएगा कानून विवस्ता बनाए रखने के लिए तैसिलदार भी मौके पर मौझूद हैं गौरपथ निर्मार से पहले पालिकाने अभियान किश्वात की कोड के आदेश पर एने सिक्स्टी टू पर भी अतिक्रमण की कारवाई होगी तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं जहाँ पर लगातार पीला पंजार चलता हुआ प्रिशासन का ये एक्शन अतिक्रमण के खिलाब इंद्रा जर्किल से अतिक्रमण हटाने की कारवाई शुरू की गई है सिटी ठाना तक यहाँ पर इस थिस्टे को अतिक्रमण मुक्त कराये जाएगा कानून विवस्था बनाये रखने के लिए तैसे दार्वी मौके पर मौझूद है आपको बतारी कि गौरपत निर्मार से पहले पालिका ने अभ्यान शुरू किया और ये सब कुछ स्पोर्ट के आदेश पर हो रहा है एने शुरू पर भी अतिक्रमण अटाने की कारवाई होगी